हे गाइस, ये है samsung का स्मार्ट m5 monitor. इस monitor में हमें काफ़ी सारे ऐसे फीचर्स मिलते हैं जो इसे कम्प्लीटली स्टैंड आउट कर देते हैं बाकी के कॉम्पिटिटर monitor से। अभी के टाइम पर मेजरली हमें 27 inch monitor 15,000 के अराउंड कॉस्ट करते हैं, वहीं इस monitor की प्राइस अराउंड 18,000 है। तो चलिए जानते हैं क्या आपको एडिशनली स्पेंड करके इस monitor को consider करना चाहिए या नहीं। Without wasting much time let's get into it. सबसे पहले बात करते हैं आउट ऑफ बॉक्स कंटेंट के बारे में। हमें monitor, monitor stand, HDMI cable, power cable, remote, double A batteries और यूजर मैनुअल मिल जाता है। monitor के स्टैंड को देखें तो मेटलिक बिल्ड होने की वजह से ये स्टैंड काफ़ी स्टेबल फील होता है। स्टैंड पर ही हमें केबल को ऑर्गेनाइज करने के लिए केबल क्लैम्प भी मिलता है, जिससे मल्टीपल HDMI और पावर केबल्स को हम साथ में टाई अप कर सकते हैं। हाइट एडजस्टमेंट के लिए हमें इसमें वैसा माउंट का सपोर्ट मिलता है, जिससे आप वॉल माउंट या फिर third party height adjustment stand को भी यूज कर सकते हैं। monitor की स्क्रीन को देखें तो ये कम्प्लीटली बेजललेस डिजाइन में आती है, जिस पर हम फुल एच डी कंटेंट को 60 हर्ट्ज पर देख सकते हैं। इस स्क्रीन में VA panel का यूज करा है, जो कि काफ़ी पॉपुलर है अच्छे लेवल के कॉन्ट्रास्ट शो करने के लिए। VA panel होने की वजह से हमें पिक्चर्स में डीपर लेवल के लाइट और डार्क कलर काफ़ी क्लियरली नोटिसेबल होते हैं। मैंने इस monitor को मेजरली वेब ब्राउजिंग, कोडिंग और entertainment के लिए यूज़ करा है एंड मुझे किसी भी पॉइंट पर पिक्चर क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ा। इस monitor पे हमें कलर बैलेंसिंग काफ़ी अच्छी मिलती है, जिससे पिक्चर शार्प और विविड विजिबल होते हैं। हाई क्वालिटी में कंटेंट को एंजॉय करने के लिए हमें इसमें HDR10 का भी सपोर्ट मिलता है, सो आप YouTube, Netflix जैसी पॉपुलर वेबसाइट पर HDR content को भी एंजॉय कर सकते हैं। ये monitor मेजरली entertainment के लिए फोकस्ड है, सो साइड एंगल से भी पिक्चर्स को देखने पर मुझे किसी टाइप का कलर वॉश आउट या टिंट इश्यू नोटिस नहीं करना पड़ा। अब monitor पे हमें 200 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है, जिससे स्क्रीन सफिशिएंटली ब्राइट फील होती है। इसी के साथ हमें इसमें अडाप्टिव पिक्चर का ऑप्शन भी मिलता है, जिससे monitor आपके रूम एनवायरनमेंट की लाइट को सेंस करके ब्राइटनेस को हाई या लो पर सेट कर सकता है। यदि आपके रूम में काफ़ी ज़्यादा नेचुरल लाइट आती है मॉर्निंग टाइम पर, तो monitor इसे सेंस करके ऑटोमेटिकली स्क्रीन की ब्राइटनेस को हाई पर सेट कर देता है। स्टिल यदि आप ब्राइटनेस को अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट करना चाहते हैं तो आप रिमोट का यूज़ करके ईजिली कलर, कॉन्ट्रास्ट और ब्राइटनेस जैसी सेटिंग्स को एडजस्ट कर सकते हैं। अब पोर्ट सिलेक्शंस को देखें तो हमें इसमें दो HDMI 2.0 और दो USB 2.0 के पोर्ट्स मिलते हैं। HDMI में हमें ऑटो कनेक्ट का ऑप्शन भी मिलता है। सो जैसे ही हम लैपटॉप में HDMI cable को कनेक्ट करते हैं, monitor ऑटोमेटिकली लैपटॉप के डिस्प्ले को शो करने लगता है। इसी के साथ हमें इसमें HDMI का ऑप्शन भी मिलता है, जिससे आपको दो रिमोट्स को कैरी नहीं करना पड़ता। आप एक सिंगल रिमोट से आपके monitor की वॉल्यूम, ब्राइटनेस और बाकी की इसेंशियल सेटिंग्स को कंट्रोल कर सकते हैं। अब compare to any other monitor, इस monitor का सबसे मेजर एडवांटेज है कि ये कम्प्लीटली टीवी की तरह वर्क करता है। हमें इसमें टाइजन ओएस का सपोर्ट मिलता है, जिससे हमें इसमें काफ़ी सारी पॉपुलर ऐप जैसे सोनी लिव, हॉटस्टार, वूट डायरेक्टली अपने टीवी पर स्ट्रीम कर सकते हैं। इसी के साथ हमें इसमें built in Samsung live TV plus app भी मिलती है, जिससे आप काफ़ी सारे फ्री लाइव टीवी चैनल्स को स्ट्रीम कर पाते हैं। यदि आप स्टूडेंट हैं या फिर आप मोस्टली ऑनलाइन वर्क करते हैं, then हमें इसमें इनबिल्ट वेब ब्राउज़र का सपोर्ट भी मिलता है, जिससे आप अपने monitor में ही माउस और कीबोर्ड को कनेक्ट करके वर्ड डॉक्यूमेंट को एडिट करने से लेकर गूगल मीट पर मीटिंग्स को भी अटेंड कर सकते हैं। इसी के साथ हमें इसमें गूगल मीट की डेडिकेटेड ऐप भी मिलती है, जिससे आप वेबकैम कनेक्ट करके अपने monitor से ही मीटिंग्स को भी अटेंड कर पाते हैं। अनदर ग्रेट फीचर is कि हमें इसमें स्क्रीन मिररिंग या कास्टिंग का सपोर्ट मिलता है, जिससे आप अपने लैपटॉप की स्क्रीन को वायरलेसली अपने monitor पर देख सकते हैं। अपने पीसी को कनेक्ट करके आप डॉक्यूमेंट एडिटिंग, वेब ब्राउजिंग और मीटिंग अटेंड करने जैसे टास्क तो आसानी से कर सकते हैं, बट गेमिंग, वीडियो एडिटिंग जैसे हैवी टास्क करते टाइम स्क्रीन कास्टिंग में हमें सर्टन लेवल का लैग देखने को मिलता है। एंटरटेनमेंट के लिए हमें इसमें दो फाइव वॉट के इनबिल्ट स्पीकर्स मिल जाते हैं, जो डिसेंट लेवल का साउंड आउटपुट दे सकते हैं। मीडियम साइज रूम पर 60 टू 70% वॉल्यूम भी सफिशिएंटली लाउड फील होती है। Here is a quick sample how well it performs. I wish यदि हमें इसमें 20 वॉट के स्पीकर्स मिलते तो और ज़्यादा बेहतर हो सकता था। Anyway guys, it's not a big deal. हमें इसमें ब्लूटूथ 4.2 का सपोर्ट मिलता है, जिससे monitor से ही हम साउंड बार या फिर अपने ब्लूटूथ हेडफोन्स को भी डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं। अब यदि आप गेमिंग करना प्रेफर करते हैं देन यू विल लाइक कि हमें इसमें एस्पेक्ट रेशियो को चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, जिससे हम वाइड एरिया कंटेंट को भी देख सकते हैं। ये मोड गेमिंग और स्पोर्ट्स कंटेंट देखते टाइम आपके काम आ सकता है। वैसे तो इस monitor में हमें सारे इसेंशियल फीचर्स मिल जाते हैं, बट I wish यदि हमें इसमें सिक्स ए का नॉर्मल पावर प्लग मिलता तो और बेहतर हो सकता था। I don't know why Samsung ने इसमें सिक्सटीन ए का पावर प्लग यूज़ करा है, जो कि काफ़ी सिमिलर है फ्रिज और माइक्रोवेव पावर प्लग से। मोस्टली इंडियन सॉकेट्स में ये प्लग इजीली फिट नहीं होता, इसके लिए आपको एडिशनली 16A to 6A का कन्वर्टर खरीदना पड़ेगा। नाउ क्वेश्चन इज, क्या ये monitor आपको consider करना चाहिए या नहीं?
सो थिंग इज, यदि आप एक monitor सर्च कर रहे हैं जो आपके entertainment और productivity के लिए काम आ पाए, then this monitor is really good option. हमें इसमें काफ़ी सारे ऐसे इनबिल्ट फीचर्स मिल जाते हैं जो productivity और entertainment में आपके काफ़ी काम आ पाएंगे। By the way guys, do you know आप किसी भी monitor को smart monitor में कन्वर्ट कर सकते हैं। द ओनली थिंग इज आपको एडिशनली 2500 रुपीज़ स्पेंड करना पड़ेगा एम आई स्टिक या फायर स्टिक परचेज करने के लिए। यदि आप 15,000 के साथ 2500 रुपीज़ एडिशनल स्पेंड कर रहे हैं तो इस सेम प्राइस रेंज में आप Samsung M5 monitor को भी consider कर सकते हैं। It's really good deal. अब यदि आप इस monitor को परचेस करने में इंटरेस्टेड हैं तो आप डिस्क्रिप्शन लिंक से इसके बैंक ऑफर्स और डिस्काउंट्स को जान सकते हैं। So that's it guys for this video. I hope ये video आपको यूजफुल लगा होगा। You can hit like and subscribe to channel. So मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए good bye, thanks for watching, I will see you in the next one.